जय हिंद दोस्तों, welcome to Shaurya classes. आज का हमारा टॉपिक है B A programme third year fifth semester का। चैप्टर का नाम, बुक का नाम है Understanding gandhi और चैप्टर का नाम है Modern civilization. जी हाँ, आधुनिक सभ्यता। आज के लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ क्योंकि आज मैं अपने घर पे नहीं हूँ, मैं कहीं बाहर आया हुआ हूँ, तो बाहर से ये वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आपको किसी भी प्रकार के ट्रैफिक की आवाज़ आए तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा। आज का ये एक यूनिट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अक्सर देखा गया है कि आपके एग्ज़ाम में बार-बार ये क्वेश्चन देखने को मिला है। ये एक आपकी बुक में एक यूनिट, एक अलग से चैप्टर है Modern civilization, उस पर आज हम बात करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले क्या है, गांधी जी Modern civilization के ऊपर, आधुनिक सभ्यता के बारे में क्या सोचते थे, क्या समझते थे, तो आइए उस पर चर्चा करते हैं। आप सभी को पता है कि आधुनिक का अर्थ क्या होता है। आधुनिक का अर्थ होता है वे सभी कार्य जो कि मशीनों के द्वारा किए जाते हैं या मशीनों की सहायता से कार्य करने को आधुनिक या मॉडर्न के नाम से जाना जाता है। और सभ्यता का अर्थ आपको आता ही है, होता क्या है। तो आइए यहाँ पे गांधी जी के विचारों पे अब हम चर्चा करते हैं। गांधी जी ने अपनी पुस्तक हिंद स्वराज्य में, हाँ जी हाँ, अपनी पुस्तक हिंद स्वराज्य में सभ्यता के बारे में चर्चा की है। उन्होंने ये बताया है कि एक सभ्यता, एक अच्छी सभ्यता वही सभ्यता होती है जो कि कर्तव्यों का मार्ग बताती है। गांधी जी के अनुसार उन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि सभ्यता वही है जो व्यक्ति को कर्तव्यों का मार्ग बताती है, जिसमें व्यक्ति अपने कर्तव्यों से बंधे हुए होते हैं, जिसमें व्यक्ति अपना विकास करते हैं। शर्त यह है कि दूसरों की हानि ना हो। गांधी जी के अनुसार हिंद स्वराज्य में कहा गया है कि सभ्यता वही है जो कि कर्तव्यों का पालन बताती है या जो कर्तव्यों को करना सिखाती है। गांधी जी ने ये ही बताया हुआ है, अगर व्यक्ति कर्तव्यों का पालन करता है, कर्तव्यों के मार्ग पर चलता है, तो उन्हीं कर्तव्यों के द्वारा व्यक्ति में नैतिकता का भाव जागृत होता है, अर्थात व्यक्ति नैतिकता का पालन करता है। गांधी जी ने अभी ये बताया हिंद स्वराज्य पुस्तक में कि सभ्यता वो होती है जो व्यक्ति को कर्तव्यों का मार्ग बताती है। कर्तव्य का अर्थ होता है आपकी जो भी ड्यूटीज होती है, जैसे बड़ों का आदर करना, छोटों से प्यार करना, झूठ ना बोलना, सत्य का पालन करना, नैतिकता, मानवतावाद, ये सब कर्तव्यों में आता है। तो गांधी जी बोलते हैं कि कर्तव्यों के द्वारा ही नैतिकता का पालन होता है और ये नैतिकता ही, नैतिकता ही आप नैतिकता के द्वारा ही सभ्यता का विकास होता है। अब ये नैतिकता क्या है? अच्छे कामों को करना ही नैतिकता बताई जाती है। गांधी जी ने यहाँ पे नैतिकता पे फोकस करा है कि अपने मन के ऊपर काबू पाना, जी हाँ, अपने मन के ऊपर काबू पाना ही नैतिकता है। गांधी जी ने इस हिंद स्वराज्य में ये बताया गया है कि सबसे अच्छी सभ्यता वही है जो कि कर्तव्यों का मार्ग बताए, जिसमें लोग अपने नैतिकता का पालन करें और नैतिकता के द्वारा अपने मन के ऊपर कंट्रोल करें, अपने मन के ऊपर काबू प्राप्त कर सके। ठीक है जी। अब गांधी जी का अर्थ है जो सभ्यता है ना, गांधी जी का मानना है कि सभ्यता एक, एक गुजराती भाषा में अर्थ सभ्यता का अर्थ होता है भला आचरण। जी हाँ, जो व्यक्ति भला आचरण करता है उसको ही सभ्यता के नाम से जाना जाता है। अर्थात वे सभी अच्छे कार्य, वे सभी नैतिकता, वे सभी कर्तव्य वाले कार्य हैं जो कि भला आचरण को प्रकट करते हैं, वो सभ्यता की ओर इशारा करते हैं। हम कह सकते हैं कि गुजराती भाषा में सभ्यता का अर्थ भला आचरण से जाना जाता है। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं करा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि ये आपके लिए और हमारे लिए दोनों के लिए ही मोटिवेशन का काम करती है। गांधी जी का मानना है कि भाई भला आचरण क्या होता है। भला आचरण में उन्होंने ये बोलने की कोशिश करी है कि अपनी ज़रूरतों को कम करना, जी हाँ, अपनी ज़रूरतों को कम करना ही भला आचरण है। लूट व वैश्यावृत्ति को रोकना ही भला आचरण है। दानवी शक्तियों को वश में करना, भाई इंसान है, इंसान तो एक लालची होता है, अर्थात अपने लालच को कम करना, अपनी ज़रूरतों को कम करना, और ऐसी शक्तियाँ जो कि एक इंसान को दानव बना देती है, एक इंसान को राक्षस बनाने पे मजबूर करती है, अगर उनको अपने वश में कर लो, कर लेते हैं तो इंसान एक मानव के रूप में उभर के सामने आता है। इससे समाज में जो लूटपाट होती है, समाज में जो बुराइयाँ होती है, समाज में जो हिंसा होती है, वह नहीं हो पाएगी। तो इसी के साथ साथ गांधी जी ने ये बताया है कि भाई भला आचरण से तभी भला आचरण हो सकता है जब आप अपनी ज़रूरतों को कम करो, लूट व वैश्यावृत्ति को रोको। यहाँ पे भला आचरण का अर्थ है कम खाओ लेकिन, लेकिन किसी का शोषण मत करो। इसी के साथ साथ गांधी जी ने आधुनिक सभ्यता के बारे में कुछ अपने विचार को प्रकट करा है। जैसे उनका मानना है कि आधुनिक सभ्यता, जी हाँ, उनका मानना है जो कि नैतिकता है ना, नैतिकता भार जो इंसान है, हम जो मनुष्य है, मनुष्य और पशुओं में, मनुष्य और पशुओं को जो अलग करती है वो नैतिकता ही है। गांधी जी का मानना है नैतिकता ही मनुष्य को पशुओं से उच्च स्थान दिलाती है। अर्थात अगर हम नैतिकता छोड़ देते हैं, अगर हम अपने कर्तव्यों को छोड़ देते हैं, तो एक प्रकार से हम सभी मनुष्य ना हो के पशुओं के समान हो जाएँगे। भाई वही वही चीज़ है कि भाई जो ताकतवर पशु है वो कमज़ोर पशु का शोषण करेगा, अपने भूख को मिटाएगा, अर्थात मीन्स समाज के जो वातावरण है उसको दूषित करेगा, तो तो मनुष्य मनुष्य ना हो के पशुओं के समान होता है। तो गांधी जी का मानना है कि नैतिकता ही सर्व, सर्वोप्रिय होती है। अब गांधी जी के अनुसार गांधी जी ने आधुनिक सभ्यता का विरोध जताया। उन्होंने विरोध क्यों जताया है? इसलिए उनका मानना है जो भौतिकवादी वस्तुएं होती है, आधुनिक सभ्यता में उसका ज़्यादा उपयोग किया जाता है। आधुनिक सभ्यता में साइंस का ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, ना कि ईश्वर में विश्वास रखा जाता है। गांधी जी का मानना है ये जो भौतिकवादी वस्तुएँ हैं, जैसे कार है, एसी है, फ्रिज है, टीवी है, एरोप्लेन है, मशीनों से उत्पन्न जो भी चीज़ें हैं, ये भौतिकवादी वस्तुएँ होती है। ये शरीर को कमज़ोर बना देती है, इनसे वातावरण को दूषित बना देती है, इनसे शोषण, समाज में शोषण उत्पन्न हो जाता है। तो गांधी जी का मानना है कि सत्य को पहचानो, अहिंसा को पहचानो, भौतिकवादी वस्तुओं, क्योंकि आधुनिक सभ्यता में मशीनीकरण आ गई है। आज के टाइम में जो भी वस्तुओं का निर्माण हो रहा है वो मशीनों के द्वारा हो रहा है। इंसान अपने फ़ायदे के लिए ज़्यादा से ज़्यादा साइंस का उपयोग कर रहा है। इससे जो असमानता है अमीर मुल्क और गरीब मुल्क में, वो काफ़ी देखने को मिलती है। तो गांधी जी का मानना है, है कि शोषणवादी वस्तुएँ, ऐसी वस्तुएँ अब आने शुरू हो गई है कि जो अमीर मुल्क ऐसे प्रोडक्शन करना शुरू कर दिया है जो कि गरीब मुल्कों का अब वो उससे शोषण हो रहा है। जैसे आज के टाइम में मैं कोका कोला या फिर पेप्सी की बात करता हूँ या फिर पिज़्ज़ा की बात करता हूँ या इन मल्टीनेशनल कंपनी की, तो इन यही कंपनी आज पूरे विश्व में फैली हुई है। वैसे ये सारे टॉपिक वैश्वीकरण, ग्लोबलाइजेशन के हैं। अगर आप चाहो तो तो यूट्यूब पे ग्लोबलाइजेशन सर्च आप अगर करते हो वैश्वीकरण, तो शॉर्ट्स में एक वैश्वीकरण का अर्थ आता है। आप अगर चाहे तो वहाँ पे देख सकते हैं, वहाँ पे मैंने काफ़ी आसान शब्दों में बताया हुआ है। एक विश्व को विश्व के दूसरे सभ्यताओं से जोड़ना वैश्वीकरण कहलाता है। इसमें क्या है, गांधी जी ने आधुनिक सभ्यता का विरोध इसलिए भी करा है क्योंकि कमज़ोर प्राणियों का यहाँ पे शोषण होता है। आज के टाइम में अगर अमेरिका चाहे तो जैसे बर्मा हो गया या जो अफ्रीकन कंट्री है वो उनका शोषण करता है। अमेरिका अपने हिसाब से अफ्रीकन कंट्रीज़ को, एशियन कंट्री को अब वो चलाता है, अर्थात वो अपने हिसाब से ही उन कंट्रियों का शोषण करता है। ये एक अलग से टॉपिक हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे मैंने इसको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करा। अगला पॉइंट है, गांधी जी का मानना है विज्ञान और यंत्र प्रणाली पर उनके क्या विचार हैं। गांधी जी का मानना है गांधी जी विज्ञान के विरुद्ध में नहीं है। जी हाँ, गांधी विद्या गांधी जी विज्ञान के विरुद्ध नहीं है। उनका मानना है कि विज्ञान अति आवश्यक है, विज्ञान काफ़ी ज़रूरी है, लेकिन विज्ञान की आड़ में जो ये बहुराष्ट्रीय कंपनी, जो मशीनीकरण हो रहा है, जो असमानता उत्पन्न हो रही है, गांधी जी उसके विरोध में है। गांधी जी का मानना है विज्ञान अच्छी चीज़ है, विज्ञान जीवन में होना चाहिए, लेकिन विज्ञान के साथ साथ नैतिकता होनी चाहिए, मानवतावाद होना चाहिए, कल्याण होना चाहिए। गांधी जी ने ये माना है कि विज्ञान तो हो रहा है, चलो अच्छी बात है, परंतु वैज्ञानिक चीज़ों से क्या हो रहा है, कमज़ोर प्रजातियों का शोषण हो रहा है। आज के टाइम भाई अब इंडिया में फाइव जी आ गया, यूरोप में सेवन जी भी आ चुका है। तो यहाँ पे क्या भाई फाइव जी आने से क्या हो रहा है भाई, हर एक सौ मीटर पे, दो सौ मीटर पे, दिल्ली में, एन सी आर में कहीं पे भी अब मोबाइल के टावर लगने शुरू हो गए हैं। इससे मॉडर्नाइजेशन तो हो रहा है, आपको अच्छी फैसिलिटीज़ तो मिल रही है, लेकिन उससे क्या हो रहा है, जो समाज में वातावरण है, जैसे कि अब चिड़िया विड़िया हैं, आज के टाइम में आसमान में पंछी चिड़िया कम दिखाई देते हैं, क्योंकि उन टावरों से जो रेडिएशन आ रहा है वो पंछियों के लिए, पक्षियों के लिए काफ़ी हानिकारक है। तो गांधी जी का मानना है कि विज्ञान तो ज़रूरी है, परंतु उनसे कमज़ोर प्राणियों का शोषण हो रहा है। आज के टाइम में जैसे आपने देखा होगा कि बहुत ऐसी ऊट पटांग चीज़ें अब खाई जाती है जो कि पहले नहीं खाई जाती थी। इसके साथ साथ जो अमीर कंट्री है वो गरीब कंट्री का शोषण कर रहा है, आर्थिक रूप से भी, राजनीतिक रूप से भी, सांस्कृतिक रूप से भी, सामाजिक रूप से भी, धार्मिक रूप से भी। हम यहाँ पे कह सकते हैं आज हमने वेस्टर्न कल्चर को पूरा फॉलो किया हुआ है। हम अपने यहाँ पे जीन्स पहनते हैं, कोट पैंट पहनते हैं, परंतु हम धोती कुर्ता, कुर्ता पजामा हमने पहनना छोड़ दिया है। ये सब ये दूसरा टॉपिक शुरू हो जाएगा, इसलिए अभी हम इस पे ही बात करते हैं। अगला पॉइंट है, गांधी जी का मानना है कि प्राकृतिक का अधिक शोषण, भाई जैसे ही मशीनीकरण आएगा तो इससे प्राकृतिक का ज़्यादा अधिक से अधिक शोषण होना शुरू हो जाएगा। मशीनों का फिर क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ों को काटे जाएगी, मछलियों को निकाला जाएगा, इससे समाज में असमानता फैल जाएगी। उनका मानना है कि वैज्ञानिक तकनीक से नैतिक मूल्यों का अंत हुआ है। जो नैतिक, भाई आज के टाइम में क्या था, आज के टाइम में क्या है कि हर एक व्यक्ति जल्द से जल्द अमीर होना चाहता है। अमीर या तो वो पढ़ के लिख के कुछ कार्य करके अमीर होगा, या फिर वो या फिर वो चोरी करेगा, डाका डा, डाका डालेगा, या किसी को वो लूटपाट करके, या फिर वो किसी का शोषण करके। आज के टाइम में इंसानियत नाम की चीज़ बिल्कुल नहीं है। ये ये अकॉर्डिंग टू महात्मा गांधी है। उनका मानना है कि अब स्वतंत्रता का अंत हो गया, अब सरकार व्यक्ति की स्वतंत्रता पे अब भिन्न भिन्न प्रकार के कानूनों को लाके थोप थोपती है। तो गांधी जी का ये मानना है कि आधुनिक सभ्यता में स्वतंत्रता का अंत हो गया, व्यक्ति अपनी इच्छा से अपने कार्यों को नहीं कर सकता। उनका मानना है कि जब से औद्योगिकरण आया है, औद्योगिकरण से समाज को हानि हुई है, लोगों को हानि हुई है, जिसके कारण हम देख सकते हैं कि हस्तशिल्प का जो उद्योग था, जो छोटे-छोटे कुटीर उद्योग थे, अब वो अंत हो गए हैं। आपने देखा होगा कि भारतीय इतिहास में कुछ ऐसे मंदिर हैं, मस्जिद हैं, जो कि उस टाइम पे फिफ्टीन सेंचुरी में, फोर्टीन सेंचुरी में, थर्टीन सेंचुरी में, सेवन एट सेंचुरी में बनाए गए थे। आज उनको बनाए हुए पंद्रह सौ साल, सात सौ साल, आठ सौ साल हो चुके हैं, पर आज भी वो मंदिर ऐसे लगते हैं कि आज के भी, आज मशीनों द्वारा भी वैसे नहीं बना सकते।
इट मीन्स उस टाइम पे जो हस्तशिल्पकारी थे उन्होंने काफ़ी अच्छी तकनीक से वो बनाए थे, परंतु अब जैसे ही मशीनीकरण आया है भारत में हस्तशिल्पकरण का अंत हो गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर आपको और कोई सी वीडियो भी आप चाहते हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगला पॉइंट है यहाँ पे आधुनिक सभ्यता। ये सारा एक ही आंसर के पॉइंट है, एक ही यूनिट के हैं। गांधी जी का मानना है कि भाई आधुनिक सभ्यता से क्या चीज़ें होती हैं। उनका मानना है आधुनिक सभ्यता ने हमें शारीरिक सुख तो प्रदान किया है, मतलब भाई जैसे अगर गर्मी लग रही है तो आप फैन, आप एसी चला लो, फैन चला लो, कूलर भी चला लो। आधुनिक सभ्यता ने हमें वस्त्र, बेहतर वस्त्र तो प्रदान किए हैं, अच्छी बात है। बेहतर यातायात भी उन्होंने प्रदान किया है। भाई बाइक है, स्कूटर है, स्कूटी है, ईवी आ गई है, एरोप्लेन है, आने जाने के यातायात है। आधुनिक सभ्यता ने हमें अधिक उत्पादन तो प्रदान किया है, परंतु इससे हानियाँ भी तो हुई हैं। उनका मानना है हानियाँ क्या हुई है, इससे खुशियाँ लाने में असफलता हुई है। आज प्रत्येक इंसान ये सोचता भाई पैसा पैसा पैसा, हाय पैसा, सुबह शाम पैसा, लेकिन पैसा कमाने के चक्कर में वो अपने परिवार से अलग हो जाता है, अपने बीवी बच्चों से अलग हो, हो जाता है। जिस उम्र में उसे अपने परिवार का साथ चाहिए होता है उस उम्र में उसे पैसा कमाना का वो होता है, और पैसे के चक्कर में वो अपने स्वास्थ्य को भी भूल जाता है। जब वो साठ साल का आता है तब उसके पास इतना पैसा होता है, पर उसके पास अप, अपनी फैमिली नहीं होती, अपना स्वास्थ्य नहीं होता। तो हमने आधुनिक सभ्यता से अच्छे वस्त्र तो ले लिए, बेहतर यातायात तो उठा लिया, लेकिन नैतिकता नहीं ली, मानवतावाद नहीं लिया, कल्याण नहीं लिया। तो गांधी जी का मानना है कि सुख सुख सुविधा तो हमारे पे शारीरिक सुख तो आ गया, परंतु जो आंतरिक जो खुशियाँ होती है, जो एक शांति मन को मिलती है, पैसे से हम वो नहीं खरीद सकते। उनका मानना है कि जीवन का नष्ट हो जाना, पैसे आने से, आधुनिक सभ्यता आने से जीवन का नष्ट हो गया। वो जीवन का नष्ट कैसे हो गया भाई? पहले आसपास के घरों में पंचायत होती थी, जॉइंट परिवार होते थे, एक भी परिवार के किसी भी भी सदस्य को कोई भी समस्या होती थी तो पूरा आसपास का गांव मोहल्ला इकट्ठा हो जाता था। आजकल ये होता है कि आप ऊपर नीचे भी रहते हो फ्लैट्स में, तो सामने के घर में चोरी हो रही है, हत्या हो रही है, या फिर किसी को काट के भी फेंक दिया जाता है, तो सामने वाले परिवार को पता ही नहीं होता सामने क्या हुआ है। तो गांधी जी का मानना है कि जीवन तो नष्ट ही हो गया है, क्योंकि जब से आधुनिकरण आया है लोगों की भावनाओं भावनाएं खत्म हो गई हैं, लोगों के मन में लालच आ गया है। उनका मानना है शारीरिक बाधाओं का आना, जैसे ही आधुनिकरण आया, भाई आधुनिकरण से एनवायरनमेंट को दूषित हुआ एनवायरनमेंट, इससे क्या हुआ, भिन्न भिन्न प्रकार के खान पान आए, खान पान आने से शरीर में बाधाएं आ रही है। पहले के ज़माने में मतलब कैंसर नाम की कोई चीज़ नहीं होती थी, आजकल नई नई आज बीमारियां आ रही है, कैंसर आ गया, कोविड आ गया और अनेकों प्रकार की ऐस बीमारियाँ आ गई। तो उनका मानना है कि पहले इंसान प्यार का भूखा था, आज के इंसान पैसों का भूखा है, पैसों का गुलाम हो गया है। आज चंद रुपए में किसी भी व्यक्ति को कि कोई भी कोई भी बुरा काम कराया जा सकता है, पैसों का ही गुलाम हो गया। इसके साथ साथ गांधी जी का मानना है इन आधुनिक सभ्यता में ज़्यादा से ज़्यादा बीमारियाँ फैलती जा रही हैं, क्योंकि इतनी पॉपुलेशन होगी, इतनी इतना पॉल्यूशन हो गया। आधुनिक सभ्यता की वजह से प्राकृतिक का इतना हनन होना शुरू हो गया कि जिससे जिससे विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ उत्पन्न होनी शुरू हो गई। तो उनका मानना है कि आधुनिक सभ्यता ने, आज के टाइम में आधुनिक सभ्यता ने क्या करा है, राजनीतिक से नैतिकता का अंत कर दिया। पहले के टाइम में जो राजा होते थे वो अपनी प्रजा को सुख सुविधा प्रदान करने के लिए समय समय पे समय समय पर जनता के बीच में उपस्थित होते थे, उनके लिए कार्य करते थे। पर आज की जो आधुनिक सभ्यता है उसमें नैतिकता तो है ही नहीं। संसद हो, ये जितने भी एम पी एम एल ए हैं, मतलब सब नहीं, थोड़े बहुत एम पी एम एल ए हैं, ये सिर्फ अपनी पार्टी का सोचते हैं, अपने लिए सोचते हैं कि भाई हमारी जेबें भरती जाए और हम ही बार बार चुन के आए। तो गांधी जी का मानना है कि राजनीतिक में नैतिकता तो है ही नहीं, सिर्फ लालच भर लालच भरा हुआ है। राजनीति में सिर्फ लालच है और सिर्फ शक्ति के इर्द गिर्द ही ही घूमते हैं, सिर्फ अपना काम होना चाहिए, दुनिया जाए क्या भाड़ में। उनका मानना था कि संसद जो सदस्य हैं वो पाखंडी होते हैं और स्वार्थी होते हैं। सारे यहाँ पे सदस्यों की बात नहीं हो रही। आज के टाइम में भी अगर हम एम पी एम एल ए की बात करें तो सत्तर से अस्सी प्रतिशत एम पी जो एम एल ए हैं वो सिर्फ अपने स्वार्थ को ही देखते हैं, अपनी पार्टी के स्वार्थ को ही देखते हैं। जनता का क्या अच्छा हो क्या बुरा हो, अच्छा तो फिलहाल होता ही नहीं है। जनता क्या कितनी भी समस्या से जूझ रही हो, पर इनको अपने पार्टी की हित का ही पड़ा है, अपना ही हित पड़ा है और अपना स्वार्थ। इसीलिए गांधी जी ने संसद को एक बुरी एक बुरा संगठन के नाम से बताया है। उनका मानना है कि संसद नहीं होना चाहिए क्योंकि संसद चंद मुट्ठी भर लोगों के स्वार्थों की ही पूर्ति करता है। गांधी जी का मानना है कि देश के कल्याण से ज़्यादा ये संसद लोग अपनी पार्टी का ही कल्याण करते हैं। अपने जैसे उदाहरण के लिए हम अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो वहाँ पे जितने भी संसद के सदस्य हैं, मेंबर हैं, वो अगर उनकी आज के टाइम में प्रॉपर्टी दो करोड़ रुपए की है, अगर वो एमपी भी हो जाते हैं तो अपने कार्यकाल के बाद उनकी पचास पचास करोड़, दो सौ दो सौ करोड़ उनकी प्रॉपर्टी निकल के सामने आती है। इसी प्रकार से ये हर एक मुल्क में है।
इसी के साथ साथ पार्टी में परिवारवाद का होना, गांधी जी का मानना है ये संसदीय लोग जो एमपी एमएलए हैं आज के टाइम में जो आधुनिक सभ्यता को जो चलाने वाले हैं, बार बार इन्हीं की पीढ़ी के लोग इन्हीं पार्टियों में आके और यही पार्टी के लोग ही समाज में सेवा के नाम पे अपना स्वार्थ को पूरा कर रहे हैं। आई थिंक आप समझ रहे हो मैं कहाँ कहना चाह रहा हूँ और क्या कहना चाह रहा हूँ, शायद ये आपको काफ़ी अच्छी तरह समझ में आ गया, बस थोड़ा सा ही हो रहा है। इसके बाद गांधी जी का मानना है कि भाई मैं यहाँ पे एक, एक उदाहरण की सहायता से आपको समझा सकता हूँ। गांधी जी ने ये बोला भाई आधुनिक सभ्यता एक नंबर की ऐसी खराब सभ्यता है जैसे इस एग्जाम्पल से आप समझ जाओगे। उनका मानना है कि अगर मैं ज़्यादा खाता हूँ तो मुझे ज़्यादा खाने से अपच हो जाती है, मेरा पेट ख़राब हो जाता है और पेट ख़राब होने के लिए मुझे फिर डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। डॉक्टर क्या करेगा, डॉक्टर मुझे दवाई दे देता है, वो दवाई खाने के बाद मैं ठीक हो जाता हूँ, अपने आप को स्वास्थ्य महसूस करने लगता हूँ। उसके बाद फिर से मैं ज़्यादा खाने लगता हूँ और फिर से मैं उसी डॉक्टर की दवाइयों पर निर्भर हो जाता हूँ। तो गांधी जी का मानना है कि या तो ये होता कि मैं इस डॉक्टर की दवाई खाने नहीं जाता, एक बार जब मुझे मेरा पेट ख़राब होता तो मैं अपने उसी सीख से मैं कम खाने की कोशिश करता, परंतु इन डॉक्टर के पास नहीं जाता। अगर मैंने डॉक्टर के पास जाना शुरू कर दिया, उन्होंने मुझे दवाई दी और उस दवाई से मैं ठीक हो गया, फिर से मैंने ज़्यादा खाना शुरू कर दिया, फिर ये सर्कल ऐसे चलता जाता है, चलता जाता है। गांधी जी का मानना है कि आप, अभी मैंने आपको पहले ही पेज में आपको बताया था कि अपनी ज़रूरतों को कम करना। गांधी जी का मानना है कि जितनी आपकी आवश्यकता है सिर्फ उतना खाओ, उससे ज़्यादा आप खाओगे तो आपके शरीर को भी नुकसान होएगा और आपको, आपको इन्हीं दवाइयों का सहारा आपको ज़िंदा रहना पड़ेगा। ये उदाहरण है आधुनिक सभ्यता का। इसीलिए आज के टाइम पे ये जितने भी इंसान हैं, किसी को कैंसर हो रहा है, किसी को कुछ हो रहा है, किसी को बीपी हो रहा है, किसी को सर्वाइकल हो रहा है, किसी के कुछ है। क्यों? क्योंकि उनके भोजन अधिक खा लेते हैं और फिर वो बार-बार डॉक्टर के पास जाते हैं और उनकी बॉडी उसी प्रकार से यूज़ हो जाती है। इसके बाद है गांधीवाद के मूल सिद्धांत क्या है। उनका मानना है कि जो आधुनिक सभ्यता में ये सब चीज़ों की मतलब इन सब चीज़ों का हो, ये सब चीज़ें नहीं होती। उनका मानना है अगर ये सब चीज़ें हो जाएगी तो वो अच्छी सभ्यता कहलाई जाएगी, भला आचरण कहलाया जाएगा। परंतु आज के समय में गांधीवादी का जो मूल सिद्धांत है वो सिद्धांत क्या है? सत्य और अहिंसा। इस पूरी बुक में आपने सत्य, अहिंसा, नैतिकता, कर्तव्य, मानवतावाद, कल्याण, इन्हीं के बारे में चर्चा करी है। गांधी जी का मानना है कि हर एक सभ्यता अच्छी सभ्यता वो है जो कि सत्य और अहिंसा पे कायम होती है। अच्छी सभ्यता वो है जो आधुनिक सभ्यता का विरोध करती है, मतलब मॉडर्नाइजेशन का विरोध करती है। यहाँ पे विज्ञान का विरोध नहीं है, यहाँ पे विज्ञान का समर्थन है, परंतु विरोध है उद्योगपतियों का, विरोध है यहाँ पे जो कमज़ोर लोगों का जो शोषण कर रहे हैं। गांधी जी का मानना है कि हिंसात्मक साधनों का विरोध है। गांधी जी ये कहते हैं आज के टाइम में जो कंट्री होती है वो अपने लोगों पे कंट्रोल करने के लिए ऐसे वेपन या, या फिर ऐसे हथियारों का उपयोग करती है, जैसे मान लो जैसे भूख हड़ताल कोई अगर कर रहा है या कोई शांतिप्रिय तरीके से कोई आंदोलन करता है तो सरकार उस आंदोलन को समाप्त करने के लिए आंसू गैस वहाँ पे चला छोड़ देती है या कुछ ऐसे संसाधनों का उपयोग करती है कि जिनसे उन आंदोलनों कार्य को हानि होती है। तो सरकार कभी-कभी अपने अपने अगेंस्ट हो रहे आंदोलन को हिंसात्मक तरीके से उनको ख़त्म करने की कोशिश करती है। गांधी जी इसके विरोध में है। गांधी जी का मानना है कि आत्म अगर निर्भरता वाली आधारित अर्थव्यवस्था, आत्मनिर्भरता वाले गांव आधारित अर्थव्यवस्था होनी चाहिए। शहर, शहरों का विकास ना हो कि अगर हम गांवों का विकास करेंगे। ये वाले जो पॉइंट है मैंने इनसे पहले वाली वीडियो में काफ़ी अच्छी तरह एक्सप्लेन किए हुए हैं। अगर गांवों का विकास होएगा तो भारत का विकास होएगा। गांधी जी का मानना है कि भारी मशीनें उत्पादन व्यवस्था का विरोध, कि ये जो भारी बड़ी बड़ी मशीनें होती हैं, मल्टीनेशनल कंपनियां होती हैं, ये अमीर और अमीर हो, होती जाती हैं और गरीबों का शोषण करती रहती हैं। इसके साथ साथ है गांधी जी का मानना है कि शारीरिक श्रम के महत्व को स्वीकार करना। भाई आज के टाइम में क्या होता है, आप पेट भर से ज़्यादा खाने की कोशिश करते हो तो आपका शरीर बिल्कुल हैवी हो जाता है और फिर से आप डॉक्टर के पास जाते हो, फिर से दवाई खाते हो। गांधी जी का मानना है कि जब तक आप शरीर श्रम नहीं करोगे, अपने हाथों से कार्य नहीं करोगे, आप, आपका शरीर स्वस्थ नहीं हो पाएगा, क्योंकि मशीनें आपको आलसी बना देती है। आप अगर खुद अपना श्रम करोगे तो आप एक्टिव रह पाओगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ प्लीज़ अगर आप कुछ कमेंट कर दोगे तो ये कमेंट हमारे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। तो प्लीज़ हो सके तो कमेंट कीजिए और वीडियो पे अगर कोई ऐड आए तो आपसे हाथ जोड़ के विनती है उसको पूरा देखा करिए, क्योंकि इससे हमें कुछ मोटिवेशन मिलने की संभावना हो जाती है। तो अब हम मिलते हैं आपको जिस अगल, जिस विषय पे अगर अब आपको नोट्स चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। जय हिंद, जय भारत।